Hello future officers, good morning. कैसे हैं आप सब? और आज का हमारा सेशन है ये, क्योंकि आज संडे है तो आज ये प्रैक्टिस सेशन रखा है मैंने। तो देखते हैं कि कितना कुछ पता चला है अभी तक पढ़ने के बाद में। अभी थ्योरी के भी बहुत लेक्चर बनाने हैं, क्वेश्चन आंसर भी कराने हैं, इंग्लिश में भी कराना है, हिंदी में भी कराना है। तो अभी हिंदी इंग्लिश वाले जो जो मैं दे रही हूँ सब देखते रहिए। उसके बाद मैं हिंदी का भी मैं बनाऊँगी, pdf भी सारी दे दूँगी, हर लेक्चर का pdf दे दूँगी, हर क्वेश्चन आंसर का, सबका। पर अभी थोड़ा काम करने दीजिए कि अच्छे से मैं चीज़ों को कलेक्ट करके आप तक पहुँचा सकूँ, क्योंकि कोई भी बुक अभी तक मुझे कंप्लीट नहीं मिली है जो syllabus को कंप्लीट करे, ना तो इंग्लिश में और ना ही हिंदी में। तो मैंने सबको कलेक्ट करके एक जगह पे जहाँ जहाँ से मुझे मिला, कुछ चीज़ें मैंने ऑनलाइन कलेक्ट की हैं, कुछ ऑफलाइन, कुछ बुक से, जहाँ जहाँ से मुझे syllabus मिला है मैंने इस syllabus को कंप्लीट किया है बस। तो थोड़ा अभी फोकस करते हैं सिर्फ और सिर्फ पढ़ने पे। तो हमारा ये वीडियो लेक्चर है, इसमें हम लोग क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करने वाले हैं आज का। और थोड़ा आज संडे है तो देखिएगा कितना अच्छे से प्रिपरेशन हुआ है, क्या एक दो क्वेश्चन आ रहे हैं समझ में कि मतलब आप कर पा रहे हो खुद से कि नहीं कर पा रहे हो। तो शुरू करते हैं। और क्वेश्चन कहाँ सीक्वेंस पे प्लीज़ ध्यान मत दीजिएगा कि जो क्वेश्चन नंबर नाइन कहाँ है, वन कहाँ है, टू कहाँ है, ये मैंने अलग-अलग जगह से सब कलेक्ट कर लिए हैं। और ये संडे को टेस्ट सीरीज टाइप का बनाया है, इसलिए मैंने क्वेश्चन अलग-अलग जगह से सब इसमें रखे हैं। तो देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर क्या है पहला, the purest form of naturally occurring water is. कह रहा है जब प्योर फॉर्म होती है, एकदम शुद्ध पानी कौन सा होता है। ऑप्शन दिया है एक रेन वाटर, दो रिवर वाटर, तीन पॉन्ड वाटर, चार वेल वाटर। तो हमारा सही ऑप्शन है एक रेन वाटर। और हाँ, हिंदी वाले बिल्कुल भी परेशान मत होना, इसके जस्ट बाद मैं इसका हिंदी में बनाऊंगी। अगला क्वेश्चन है Calgon is used for removal of. Calgon किस लिए यूज़ करते हैं हम लोग, क्या हटाने के लिए यूज़ करते हैं? पहला सोडियम कार्बोनेट, इसको हटाने के लिए यूज़ करते हैं। दूसरा परम-, परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर को हटाने के लिए यूज़ करते हैं। तीसरा है पोटेशियम कार्बोनेट को हटाने के लिए यूज़ करते हैं। चौथा कह रहा है नन ऑफ दीज, इनमें से किसी को भी नहीं। तो हमारा सही आंसर है two, permanent hardness of water, यानी पानी की परमानेंट जो हार्डनेस होती है उसको हटाने के लिए हम कलगन का यूज़ करते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, the water being used in dairy industry should contain not more than. जो पानी डेयरी इंडस्ट्री मतलब दूध दूध की इंडस्ट्री में यूज किया जाता है तो उसमें पानी कितना नहीं होना चाहिए, कितना यूज़ करना चाहिए मतलब पानी का। तो ऑप्शन देख लेते हैं।
कह रहा है फाइव प्रोटियोलिटिक एंड या फिर लिपियोलिटिक ऑर्गेनिज्म पर एमएल। दूसरा कह रहा है टेन प्रोटियोलिटिक एंड लिपियो फिर ऑब्लिक में लिखा है लिपियोलिटिक ऑर्गेनिज्म पर एमएल। तीसरा कह रहा है फिफ्टीन प्रोटियोलिटिक एंड फिर या फिर लिपियोलिटिक ऑर्गेनिज्म पर एमएल। चौथा कह रहा है ट्वेंटी प्रोटो प्रोटियोलिटिक एंड या फिर लिपियोलिटिक ऑर्गेनिज्म एमएल। हमारा सही आंसर है one five proteolytic and and या फिर लिपियोलिटिक ऑर्गेनिज्म पर एमएल। तो कितना water being use in dairy industry में होना चाहिए? शुड कंटेन नॉट, इससे ज़्यादा मोर देन नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है the activated sludge process consist of returning a portion of the clarifier. तो जो एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस होती है, अभी हमने पढ़ाया नहीं है ना एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस, फिर भी क्वेश्चन आंसर में आ रहा है, तो आप इसको थोड़ा देखते चलिए। अभी बहुत लेक्चर भी लेंगे, परेशान मत हो प्लीज़। हिंदी और इंग्लिश में दोनों का अलग अलग मैं कर रही हूँ और अभी एग्ज़ाम का भी टाइम है, उसके अकॉर्डिंग मैं सारा कंप्लीट करा दूँगी, तो बिल्कुल परेशान मत हो, बस प्रैक्टिस करते रहो। प्रैक्टिस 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 आदमी को परफेक्ट बनाती है, इसलिए प्रैक्टिस करते रहो। पहला हमारा ऑप्शन है effluent water entering the reactor, दूसरा है effluent water coming out of the reactor, तीसरा है effluent water entering the reactor, चौथा है effluent water coming out of the reactor. तो हमारा सही ऑप्शन है तीन, influent water entering the reactor. जो इन्फ्लुएंट वाटर होता है वो रिएक्टर के अंदर जाता है। तो देख लेते हैं क्वेश्चन एक बार फिर से, नहीं समझ में आया है तो कह रहा है the activated sludge process consist of returning a portion of the clarifier. जो एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस है उसमें है returning a portion of the clarifier, क्या है ऑप्शन हमारा सही से तीन नंबर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है देख लेते हैं, ये तो वही हो गया है पुराना वाला, तो क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। कह रहा है permanent hardness of water may be removed by the addition of, क्या मिलाकर जो पानी की परमानेंट हार्डनेस होती है उसको ख़त्म किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन देख लेते हैं, वन लाइम, दो soda ash, three potassium permanganate, चौथा सोडियम बाइकार्बोनेट। तो हमारा सही ऑप्शन है option number two soda ash.
आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है? कह रहा है both temporary and permanent hardness of water can be removed on boiling water with. कह रहा है कि जो टेम्परेरी और परमानेंट दोनों तरीके की जो हार्डनेस है उसको रिमूव किया जाता है बॉइलिंग वाटर, पानी को पानी को किसके साथ उबालने से टेम्परेरी और परमानेंट दोनों तरीके की हार्डनेस ख़त्म हो जाती है। तुम्हारे ऑप्शन दिए गए हैं one calcium hydroxide, two sodium carbonate, three calcium oxide, चार कैल्शियम कार्बोनेट। तो हमारा सही ऑप्शन क्या है? Answer number two sodium carbonate. यानी पानी को सोडियम कार्बोनेट के साथ बॉईल करने पे जो टेम्परेरी और परमानेंट दोनों तरीके की हार्डनेस होती है वो रिमूव की जा सकती है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, इसको देख लेते हैं। लैगून्स में भी करेक्टराइज्ड एज, लैगून्स को कैसे मतलब करेक्टराइज्ड किया जा सकता है? ऑप्शन दिए गए हैं वन एनारोबिक है, दो फैक्लुएटिव है, तीन एरिएटेड है, चार ऑल ऑफ दीज है। तो आंसर हमारा आंसर नंबर फोर है ऑल ऑफ दीज। तो ये सारी क्वालिटी किसमें होती हैं? लैगून्स में होती हैं। अगला देख लेते हैं, कह रहा है the maximum desirable limit B I S of mercury in the drinking water. इसमें मरकरी का कितना रेशियो या कितनी मरकरी होनी चाहिए लिमिट में, मतलब वो लिमिट मरकरी की पूछ रहा है, पानी में कितनी होनी चाहिए। मतलब जब हम लोग पानी पीने मतलब पानी पीते हैं जो पीने वाला, उसमें क्या है कि इतनी मरकरी होगी तो फिर उतना नुकसान नहीं होगा। तो ऑप्शन दिया है one zero point zero five milligram per litre, दूसरा zero point nine milligram per litre, तीसरा zero point one milligram per litre, चौथा zero point zero zero one milligram per litre. तो हमारा सही आंसर है four zero point zero one milligram per litre. मतलब एक लीटर में अगर zero point zero one gram milligram mercury है तो फिर ड्रिंकिंग वाटर पीने योग्य है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है? Which of the following substance are commonly used in a filter. Filter में कौन कौन से सब्सटेंस कॉमन यूज किए जाते हैं? ऑप्शन देख लेते हैं। पहला है चारकोल, दूसरा है सैंड, तीसरा है बोथ वन एंड टू, चौथा है एल्युमिनियम क्लोराइड। तो क्या क्या यूज़ करते हैं हम लोग? पहला और दूसरा सही है, यानी कि क्वेश्चन आंसर नंबर तीन, बोथ वन और वन और टू दोनों ही यूज़ करते हैं, चारकोल और सैंड दोनों यूज़ करते हैं। आगे चलते हैं।
अगले क्वेश्चन कह रहा है biological oxidation process usually referred as biological treatment are the most common form of. जो बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है उसको किससे रिफर करा जाता है? बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट। तो कह रहा है are the most common form क्या होगी इसकी? तो ऑप्शन हमारा वन दिया है प्राइमरी ट्रीटमेंट, दूसरा सेकेंडरी ट्रीटमेंट, तीसरा टर्टियरी ट्रीटमेंट, चौथा ऑल ऑफ दीज। तो हमारा सही आंसर है टू सेकेंडरी ट्रीटमेंट। मतलब जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है उसको बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट कहते हैं। तो जो वेस्ट वाटर होता है उसको ट्रीट करते हुए तो कहते हैं कि इस प्रोसेस को और क्या कहा जा सकता है, तो इसको कहते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट वेस्ट वाटर का। आगे चलते हैं, कह रहा था maximum permissible limit of turbidity in drinking water. तो मतलब मैक्सिमम कितनी लिमिट होनी चाहिए टर्बिडिटी की पीने का पानी में? कह रहा है पहला फाइव एन टी यू, दूसरा टेन एन टी यू, तीसरा फिफ्टीन एन टी यू, चौथा ट्वेंटी एन टी यू। तो हमारा सही आंसर है दो, टेन एन टी यू। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पे ध्यान मत दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, बस क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। कह रहा है sedimentation is a physical process used in waste water treatment. जो सेडिमेंटेशन है वो एक फिजिकल प्रोसेस है जो यूज की जाती है वेस्ट वाटर के ट्रीटमेंट में फिल्टर करने के लिए। तो पूछ रहा है क्या करा जाएगा उससे। पहला है remove particles that are less dense than water. कह रहा है कि जो पार्टिकल बहुत छोटे होते हैं पानी में उनको रिमूव करता है। दूसरा क्या है, remove particles that are more dense than water, जो पानी के पार्टिकल्स ज़्यादा घने होते हैं। तीसरा remove the part remove the proteinaceous material from the water. चौथा कह रहा है none of these, none of the above, इनमें से कोई नहीं। तो जो सेडिमेंटेशन की प्रोसेस होती है पानी में वो क्या करती है, remove particles that are more dense than water, जो पानी से ज़्यादा डेंस पार्टिकल होते हैं उनको रिमूव कर देती है सेडिमेंटेशन प्रोसेस। याद करना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देख लेते हैं, कह रहा है which of the following physical method is used as germicidal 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 in modern time for the treatment of drinking water.
तो कह रहा है कि कौन सा मेथड यूज़ किया जाता है जर्मिसीडियल आज के समय में। पहला है क्लोरिनेशन, दूसरा है ट्रीटिंग विद पोटेशियम परमैंगनेट, तीसरा है यूवी रेडिएशन, चौथा है ट्रीटिंग विद ब्लीचिंग पाउडर। तो हमारा सही आंसर है यूवी रेडिएशन। आगे चलते हैं, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है आंसर नंबर थ्री। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस, the common methods used for disinfection in waste water treatment plants are. Common method कौन सा है जो यूज़ किया जाता है डिसइंफेक्शन के लिए वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में? ऑप्शन कौन कौन से हैं? क्लोरिनेशन, दूसरा यूवी लाइट, तीसरा बोथ ए एंड बी, चौथा फिनोलिक सॉल्वेंट। तो हमारा आंसर तीन सही है, बोथ ए एंड बी, यानी क्लोरिनेशन भी और यूवी लाइट भी। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है inhibitors are used along with sanitizer to. Option देख लेते हैं, पहला है इम्प्रूव देयर एक्शन, दूसरा टू प्रिवेंट कोरिजन, तीसरा कह रहा है बोथ ए एंड बी, चौथा कह रहा है नन ऑफ दीज। क्वेश्चन का मतलब ये है जो इनहिबिटर्स होते हैं किस लिए यूज़ किए जाते हैं, किसके साथ में, सैनिटाइजर, सैनिटाइजर के साथ में क्यों यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि आंसर नंबर टू सही है, टू प्रिवेंट कोरिजन को रोकते हैं। अगला है sanitizers used for rubber made equipments are. Sanitizer use किया जाता है रबर मेड इक्विपमेंट्स क्यों, देख लेते हैं ऑप्शन। पहला स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, दूसरा स्ट्रॉन्ग एल्कलाइल्स होते हैं, तीसरा कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ होते हैं, चौथा नन ऑफ दीज होते हैं। आंसर नंबर टू सही है, स्ट्रॉन्ग एल्कलाइज होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, क्या रहा है application of quaternary ammonium compounds as sanitizing agents tends to. जो एप्लीकेशन होता है quaternary ammonium compounds as sanitizer के रूप में, सैनिटाइजिंग के रूप में, सैनिटाइजिंग एजेंट के रूप में, तो क्या होता है? पहला ऑप्शन दिया है फेवर ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, दूसरा कह रहा है डिक्रीज ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, तीसरा कह रहा है increase the percentage of gram minus negative rods on utensils, चौथा कह रहा है नन ऑफ द अबव। तो हमारा सही आंसर है answer number three, increase the percentage of gram negative rods on utensil. अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर 29, ये कह रहा है permanent hardness of water is caused by the presence of, जो प-, पानी में परमानेंट हार्डनेस होती है वो किसकी प्रेजेंस से होती है, पानी में ऐसा क्या होता है जिससे पानी में परमानेंट हार्डनेस आ जाती है। तो हमारा देख लेते हैं ऑप्शन क्या है। पहला है क्या होता है, bicarbonates of calcium and magnesium, दूसरा है carbonates of sodium and potassium, तीसरा है chlorides and sulphates of calcium and magnesium, चौथा है phosphates of sodium and potassium. तो हमारा सही answer answer number three, chlorides and sulphates of calcium and magnesium. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री थर्टी है इसमें। According to V I S the maximum permissible limit of dissolved solids in drinking water, यानी पीने के पानी में घुलने वाले सॉलिड्स कितने मतलब परमिशन है, कितने मैक्सिमम मैक्स से कितने होने चाहिए, मतलब उससे प्रॉब्लम नहीं होगा ड्रिंकिंग वाटर पीने से। तो ऑप्शन दिया है पहला वन थाउजेंड मिलीग्राम पर लीटर, दूसरा फाइव हंड्रेड मिलीग्राम पर लीटर, तीसरा टू थाउजेंड मिलीग्राम पर लीटर, चौथा टू थाउजेंड मिलीग्राम पर लीटर। तो हमारा आंसर नंबर तीन सही है, टू थाउजेंड मिलीग्राम पर लीटर। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है acid used mostly for removal of milk stone is, ऐसा कौन सा एसिड है जो यूज़ किया जाता है मोस्टली मिल्क स्टोन को रिमूव करने के लिए। पहला है फास्फोरिक एसिड, दूसरा नाइट्रिक एसिड, तीसरा ग्लूकोनिक एसिड, चौथा टार्टरिक एसिड। तुम्हारा ऑप्शन नंबर टू सही है, नाइट्रिक एसिड। अगला चलते हैं question number thirty two, which of the following chemical is sometimes added in the process of coagulation and flocculation. तो कौन सा केमिकल है जो यूज़ किया जाता है कभी-कभी इन दोनों प्रोसेस में। पहला है एल्युमिनियम सल्फेट, दूसरा है एल्युमिनियम ऑक्साइड, तीसरा है कैल्शियम क्लोराइड, चौथा है नन ऑफ दीज। तो हमारा सही आंसर है वन, एल्युमिनियम सल्फेट। आगे चलते हैं, कह रहा है zeolite used in zeolite softening process. जो जियोलाइट है यूज़ की जाती है जियोलाइट सॉफ्टनिंग प्रोसेस में for the treatment of hard water, hard water के ट्रीटमेंट के लिए। और क्या किया जाता है, gets exhaust after certain time of uses what can be regenerated by flushing it with. Option देख लेते हैं कौन सा है। पहला ten percent calcium chloride solution, दूसरा ten percent magnesium sulphate solution, चौथा कह रहा है, सॉरी तीसरा कह रहा है ten percent magnesium chloride solution, चौथा कह रहा है ten percent sodium chloride solution. तो हमारा आंसर नंबर चौथा सही है, ten percent sodium chloride solution. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें आंसर नंबर फोर है ten percent sodium chloride solution. अगला क्वेश्चन हमारा है temporary hardness of water is caused by the presence of. जो टेम्परेरी हार्डनेस होती है वाटर में किसकी उपस्थिति के कारण होती है? पहला है chloride of calcium and magnesium, दूसरा sulphates of calcium and magnesium, तीसरा bicarbonates of calcium and magnesium, चौथा carbonates of sodium and potassium. तो आंसर नंबर तीन सही है, bicarbonates of calcium and magnesium. आगे चलते हैं।